Hello guys, welcome back to our YouTube channel Agriculture and GK. Myself Anjali Namdev और हम आज बात करेंगे FCI AGM के कुछ क्वेश्चंस के, जो कि आपके FCI AGM exam point of view से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये computer awareness के क्वेश्चंस हैं, सो आप इनको वीडियो को एंड तक देखना ना भूलें और हमारे साथ एंड तक बने रहें। और यदि आपने, आप हमारे चैनल में अभी नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इसके अलावा यदि आपने अभी तक हमारे एप्लीकेशन एग्रीकल्चर एंड जीके के ई लर्निंग एप्लीकेशन को इंस्टॉल नहीं किया है तो आप गूगल प्ले स्टोर से जाकर इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। इसमें आपको फ्री में ई बुक्स दी गई हैं, आप इन्हें डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। इसके अलावा एग्रीकल्चर और एग्री एलीट सब्जेक्ट्स के कोर्सेज़ को लॉन्च कर दिया गया है, आप चाहें तो उनके कोर्स को परचेस कर सकते हैं, उनकी टेस्ट सीरीज़ को परचेस कर सकते हैं। बाकी जो कोर्स लॉन्च नहीं हुए हैं वो लॉन्च करने की तैयारी है, सो आप लोग हमारे साथ बने रहें। आप हमारे एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लें, उसमें सारी आपको नोटिफिकेशन अवेलेबल कराई जाएगी। सो हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन पे। When more than one window is open to switch the to the next window is the key combination. जब हम एक विंडो में एक से ज़्यादा मतलब विंडो को ओपन करते हैं तो उस नेक्स्ट विंडो को स्विच करने के लिए कौन सी की का यूज़ करते हैं, तो सेंट्रल प्लस एफ सिक्स की का हम लोग यूज़ करते हैं नेक्स्ट विंडो में मूव करने के लिए, ठीक है, स्विच करने के लिए। And question number two is where are data and program stored when the processor uses them. जब हम प्रोसेसर का यूज़ करते हैं उनमें तो डाटा जो है, है ना, डाटा और प्रोग्राम है वो कहाँ पे सेव होता है, कहाँ स्टोर होता है, वो हमारी computer की मेन मेमोरी में स्टोर होता है। Then fill in the blanks represents raw fact, whereas fill in the blanks is a meaningful data. तो डाटा रिप्रेजेंट्स रॉ फैक्ट, जो डाटा है वो किसी भी चीज़ का डाटा हमको रॉ फैक्ट देता है, जबकि इंफॉर्मेशन मीनिंगफुल डाटा देती है, ठीक है। सो हम वही बता रहे हैं, डाटा हमने दे दिया तो वो रिप्रेजेंट क्या करेगा आपको, रॉ फैक्ट को, ठीक है। लेकिन जब आप इंफॉर्मेशन दोगे तो वो उसका पूरा पूरा क्या होगा, मीनिंगफुल डाटा होगा। And question number four is saving is a process. तो सेविंग, सेविंग क्या है, सेव कर रहे हैं हम किसी भी चीज़ को, वो क्या, कैसी, क्या प्रोसेस है। To copy the document from memory to storage medium, या हम क्या करते हैं, डॉक्यूमेंट को कॉपी करके स्टोरेज मीडियम में हम उसको क्या कर देते हैं, सेव कर देते हैं। P N G stands for, अब पी एन जी की बात करेंगे तो P N G portable network graphics है, जिसका यूज़ जो ये क्या होता है, P N G is a file format use for lossless image compression. मतलब जो लॉसलेस इमेज है उसको कंप्रेशन करने के लिए पी एन जी का यूज़ करता है, करते हैं, ठीक है। The maximum zoom percentage in M S PowerPoint, जो एम एस पावर पॉइंट होती है पी पी टी में, है ना, तो आपका जो मैक्सिमम जूम परसेंट कितना होता है, फोर हंड्रेड परसेंट होता है कि आप उसको कितना जूम कर सकते हो, मैक्सिमम फोर हंड्रेड परसेंट कर सकते हो, लेकिन इसमें मैक्सिमम दिया है।
अब बात करें मिनिमम की, तो मिनिमम जूम परसेंट जो होता है इन एम एस पावर पॉइंट में वो होता है टेन परसेंट। इसको भी आप याद रखिएगा कि जो मिनिमम जूम परसेंटेज होता है एम एस पावर पॉइंट में वो टेन परसेंट होता है। And then question number seven is the word F T P stand for. F T P जो है फाइल ट्रांसलेट प्रोटोकॉल है। इस ये क्या होता है, file translate protocol is a communication protocol use for the transfer of computer files from a server to a client on a computer network. So जो फाइल ट्रांसलेट प्रोटोकॉल है वो एक स्टैंडर्ड कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल होता है जिसमें हम एक computer से अपने दूसरे computer की फाइल को शेयर कर सकते हैं, ठीक है, या ट्रांसफ़र कर सकते हैं दूसरे computer नेटवर्क में, ठीक है। It is known as file translate protocol. फिर कंपाइ compiler is in computer system is. आप देखो कंपाइलर क्या है, computer में एक सॉफ्टवेयर है, ठीक है, सिस्टम सॉफ्टवेयर है जिसका यूज़ क्या करते हैं हम लोग, that translate compiles source code written in a high language, high level language. तो ये क्या करता है, एक प्रकार का ये सॉफ्टवेयर होता है जो ट्रांसलेट करता है कंपाइल्स को कोड में, है ना, जो computer समझ सके। What is an intersection of a row and column in a spreadsheet. तो जब हम स्प्रेडशीट में रो एंड कॉलम का इंटरसेक्शन किया जाता है तो उसको क्या कहते हैं, आपने देखा होगा computer में, जिसे हम बोलते हैं worksheet. Question number ten is what is the process of creating movement from still images. जो हम प्रोसेस क्या होती है क्रिएट करने का, स्टिल इमेजेस मूवमेंट करते रहती है, तो वो होता है एनिमेशन। तो अब एनिमेशन हम सभी देखते हैं वो क्या होता है, process of creating movement from still images. A set of rules for creating markup language that enables programming to capture specific types of data by creating their own elements is called XML. मतलब जो एक सेट है, रूल्स का सेट है, क्रिएट करते हैं मार्कअप लैंग्वेज को, that enables होता है programming to capture specific types of data, उसको हम XML कहते हैं। Small plain text file that are written to your computer's hard disk by many of the websites you visit are. So small plain text जो फाइल्स होती है जो कि रिटर्न की जाती है computer हार्ड डिस्क में, वो बहुत सारी साइट्स होती है। तो आप किस साइट पे विजिट करते हो वेबसाइट्स पे, तो it is known as cookies website में हम क्या करते हैं, विजिट करते हैं। And question number thirteen is thirteen is which of the following is the proper way to denote a cell in spreadsheet. तो इसका जो प्रॉपर वे है सेल का डिनोट करने का स्प्रेडशीट में वो क्या है, ऑप्शन नंबर टू है जो इसका answer C five. C five जो है वो प्रॉपर वे होता है सेल को डिनोट करने का स्प्रेडशीट में। Which broadband service is the most जो ब्रॉडबैंड सर्विस है वो कौन सी अवेलेबल है? सो वो है सैटेलाइट जो ब्रॉडबैंड सर्विस है वो मोस्ट अवेलेबल है। Question number 15 is, is a set of rules computer use to talk each other. क्या होते हैं रूल्स computer जिससे एक दूसरे से बात कर सकते हैं? तो वो है प्रोटोकॉल। हमने आपको बताया भी था अभी प्रोटोकॉल से ट्रांसफ़र होती है फाइल। इसके अलावा computer से दूसरे कंप्यूटर्स के थ्रू भी हम क्या कर सकते हैं, सेट होता है रूल का जिसे हम टॉक कर सकते हैं। It is known as protocol. Which backup method only backup backs up files that have been modified since the last backup. तो कौन सी जो बैकअप मेथड है जिसका यूज़ सिर्फ बैकअप फाइल्स के लिए करते हैं, मॉडिफाइड करने के लिए लास्ट बैकअप में इंक्रीमेंटल बैकअप, ठीक है, इसका यूज़ करते हैं। Which type of transmission media is known as regular telephone wire. किस ट्रांसमिशन मीडिया का यूज़ हम लोग रेगुलर टेलीफोन वायर के रूप में करते हैं? That is twisted pair wire का यूज़ हम लोग टाइप ऑफ ट्रांसमिशन है जिसका यूज़ हम लोग रेगुलर टेलीफोन वायर में करते हैं। What is the purpose of a firewall on a computer? So computer में फायरवॉल का क्या पर्पस है? To protect a computer from unauthorised access. जो हमारे computer में अनऑथराइज्ड एक्सेस होता रहता है उससे हमारे computer को प्रोटेक्ट करने का वर्क करता है फायरवॉल जो computer में होता है। And question number 19 is a disk contain that is recorded at the time of manufacture and that cannot be changed or erased by the user. So एक डिस्क कंटेंट, कोई भी डिस्क कंटेंट रिकॉर्ड करता है एक टाइम पे, मैन्युफैक्चर करता है, बनाता है, तो वो, वो क्या चीज़ होती है, वो कभी चेंज नहीं हो सकता या ना ही आप यूज़र के थ्रू, अ, इरेज हो सकता है। तो ये क्या होगा, ये रीड ओनली, सिर्फ आप उसको पढ़ सकते हो, आप उसमें कोई चेंजेस नहीं कर सकते हो, कुछ नहीं कर सकते हो। Option, question number 20 is in Word you can change page margin by. जो इन वर्ड में, वर्ड में आप पेज मार्जिन को चेंज कर सकते हो किसके through? Clicking the right mouse button on the ruler. तो हम क्या करेंगे, राइट जो माउस का राइट बटन को क्लिक करके हम उस पेज के मार्जिन को चेंज कर सकते हैं। Which part of the computer helps to store information? कौन सा पार्ट जो computer का है वो इस इंफॉर्मेशन को स्टोर करने के लिए हेल्प करता है? दैट इज डिस्क ड्राइवर। ठीक है, डिस्क ड्राइवर ड्राइव एक पार्ट होता है computer का जो कि इंफॉर्मेशन को स्टोर करने के लिए हेल्प करता है। Question number 22 is which key is used to delete one character to the left of the current position of the cursor? तो कौन सी की का यूज़ हम लोग करते हैं एक कैरेक्टर को डिलीट करने के लिए लेफ्ट से, पोजीशन से लेफ्ट से, तो that is known as backspace. ठीक है, If you want to connect to your computer, own computer through the internet from another location, you can use. यदि आप कनेक्ट करना चाहते हो, आप अपने computer में इंटरनेट को कनेक्ट करना चाहते हो दूसरे लोकेशन से, तो आप किसका यूज़ करोगे? आप टेलनेट का यूज़ करोगे।
And animation is a special visual and audio effect applied in PowerPoint to text और कंटेंट। सो एनिमेशन क्या होता है, एक विजुअल, हम उसको देख सकते हैं, उसको सुन सकते हैं, हम उसको एज अ पॉइंट और टेक्स्ट और कंटेंट में हम क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं एनिमेशन को। And 25 question eight, where does most data go first within computer memory hierarchy? तो जहाँ का जो डाटा होता है ना वो सबसे पहले कहाँ जाता है computer मेमोरी हायरार्की में, वो है रैम, ठीक है, रैंडम एक्सेस मेमोरी, ठीक है। एंड देन हम बात करेंगे all of the following are example of storage devices except. So hard disk जो है, ठीक है, स्टोरेज डिवाइस है, फ्लॉपी डिस्क ड्राइव्स भी है, सी डी ड्राइव्स भी है, but printers are not storage devices, है ना, इसको स्टोरेज डिवाइसेस नहीं बोल सकते हो आप प्रिंटर को। सिलेक्ट द ऑड वन, आप ऑड वन इस पर सिलेक्ट करो, ऑपरेटिंग सिस्टम इज ऑड है इसमें। इंटरप्रेटर, कंपाइलर एंड असेंबलर की देखोगे तो operating system is odd one है, ठीक है। एंड देन आप क्वेश्चन नंबर 28 की बात करोगे तो which of the following is not an advantage of magnetic disk storage. तो इसमें से कौन सा एडवांटेज नहीं है मैग्नेटिक डिस्क स्टोरेज का। सो आप यहाँ पे देखोगे क्वेश्चंस को, the access time of magnetic disk is much less than that of magnetic tape, disk storage is longer lasting that magnetic tape, disk storage is less expensive, expensive than tape storage and none of these. तो ये जो सारे हैं आपको, अ, इज नॉ, ये सारे एडवांटेजेस हैं, तो इसमें तो कोई भी आपको डिसएडवांटेज नहीं लग रहा है। Then perforated paper use as input और output media is known as. जो परफोरेटेड पेपर है उसका यूज़ इनपुट और आउटपुट में करते हैं, उस मीडिया को क्या कहते हैं? Paper tape, magnetic tape, punched paper tape और कार्ड पंच। तो आपको पेपर टेप है उसको हम लोग परफोरेटेड पेपर का यूज़ किया जाता है इनपुट और आउटपुट मीडिया में। The first generation computer system use, जो first generation computer system use है वो है vacuum tubes. So vacuum tubes क्या है इसको पढ़ लेते हैं, इसको देख लेते हैं। It is use as a switch amplifier और display screen, use as on और off switches, vacuum tubes allow the first computers at perform digital computation. ये क्या होता है, ये डिजिटल कंप्यूटेशन में वर्क करते हैं एंड देन ये स्विच ऑन और ऑफ का भी काम करने के लिए हेल्प करते हैं, that is vacuum tubes. And then to access properties of an object the mouse technique use is, जो एक्सेस प्रॉपर्टी है किसी ऑब्जेक्ट की माउस टेक्निक को, उसका यूज़ हम लोग राइट क्लिकिंग के लिए करते हैं। The ALU and control unit jointed on, jointly known as, जब ALU और कंट्रोल यूनिट जॉइंटली होते हैं उसको क्या कहा जाता है, that means, uh, that is known as CPU.
Computers process the data into information by working exclusive, exclusively with, जो computer प्रोसेस डाटा है वो इंफॉर्मेशन में वर्क करता है एक्सक्लूसिव विथ कैरेक्टर्स, ठीक है। And then question number COBOL stand for, C O B O L stands for common business oriented language, that is a compiled English like, uh, computer programming language designed for business use. ये एक प्रकार की लैंग्वेज होती है जिसको डिज़ाइन किया गया है बिजनेस यूज़ के लिए। And then what is the name of program chip? जो प्रोग्राम्ड चिप है उसका दूसरा नाम रोम होता है, या रोम का दूसरा नाम प्रोग्राम चिप है, ठीक है। Register store data temporarily and pass it on as directed by the control unit. जो रजिस्टर स्टोर डाटा है वो टेम्परेरी है and pass it on as directed by the control unit. Question number 37 is RAID stands for. RAID stands for redundant array of inexpensive disks. ठीक है, अब ये क्या है? RAID is a collection of hard drives, है ना, one or more controller cards embedded software to increase the reliability and redundancy of data storage on hard drive. So इसका मतलब ये हुआ कि हार्ड ड्राइव में जो डाटा स्टोरेज करने के लिए री-, रिडंडेंसी होनी चाहिए, रिलायबिलिटी इंक्रीज करता है ये software. Then next is question number 38 is select the smallest memory size. Smallest memory size क्या है? Kilobyte. Kilobyte that means KB, that is KB. MB भी बड़ा होता है केबी से, जीबी एंड टीबी तो बहुत बड़ा होता है। तो स्मॉलेस्ट यूनिट है kilobyte, that means KB, and, uh, largest memory size is TB, ठीक है, terabyte. In most Microsoft programs what does A L T plus F four do and for program? इसका यूज़ हम एंड फॉर प्रोग्राम के लिए करते हैं। A device that is used to transmit data from one location to another known is. तो एक डिवाइस जिसका यूज़ हम लोग डाटा को ट्रांसफ़र करने के लिए करते हैं एक लोकेशन से दूसरे लोकेशन में, उसको क्या कहते हैं? It is known as carrier. Programs developed by an outside suppliers and provided to, uh, to the user in a machine readable form is known as canned program. ठीक है। And then question number 42 is which of the following describe one or more character for, uh, of a modem computer. तो इसमें से कौन सा कैरेक्टर है एक या एक से ज़्यादा जो कि मॉडम computer का, मॉडर्न computer का कैरेक्टरिस्टिक्स है? An electronic device. It is an electronic device. And then octal number system has base 8. Octal number system में बेस जो होते हैं वो 8 होते हैं। P L one programming language 1 is, ये क्या होती है? एक high level, high level programming language है।
Which of the following is a disadvantages of machine language? इनमें से कौन सा डिसएडवांटेज है मशीन लैंग्वेज का? Machine dependent. Question number 46 is Android operating system is an example of which kind of source model? तो एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो एक प्रकार का किसका एग्जाम्पल है, ठीक है, ओपन सोर्स का। You can use the tab key to indent और अ पैराग्राफ। आप की टैब का यूज़ करते हो, किस लिए करते हो? इंडेंट आप पैराग्राफ के लिए। Which process checks to ensure the components of the computer and operating are connected properly? इनमें से कौन सी प्रोसेस है चेक, चेक किया जाता है to ensure the components of the computer and operating are connected properly, that is known as booting. Question number 49 is what is the correct association between the hardware component and the computer function? So mouse, ठीक है, माउस इनपुट देता है, इसका मतलब क्या है, माउस computer का फंक्शन क्या है इसका, इनपुट, ठीक है, आप इसको बोल सकते हो mouse input. And then the sharing of a medium and its path by two or more devices is called. आप शेयरिंग मीडियम हो ना, उसका दो या दो से अधिक डिवाइसेस से रास्ता हो तो आप उसको क्या कह सकते हो, मल्टीप्लेक्सिंग कहते हैं। The server on server on the internet is also known as, sir जो इंटरनेट पर सर्वर है उसको हम होस्ट कहते हैं। And then our database management system DBMS is a software system used to create, maintain and provide controlled access to our database. तो इसका यूज, ये एक सॉफ्टवेयर सिस्टम है जिसका यूज़ हम लोग क्रिएट, मेंटेन और प्रोवाइड करने के लिए कंट्रोल्ड एक्सेस ऑफ डाटाबेस के लिए करते हैं। Which of the following is an example of connectivity का एग्जाम्पल क्या है, internet. What menu is selected to cut copy and paste, किस मेन्यू का यूज़ करते हैं हम कट कॉपी पेस्ट के लिए, एडिट का यूज़ करते हैं। To save a document in different location use, हम किसी भी डॉक्यूमेंट को जब सेव करते हैं तो उसको डिफरेंट लोकेशन में किस, किसका यूज़ करते हैं, तो सेव एज का यूज़ करते हैं। सेव यूज़ में आप जाके वहाँ से सेव एज में जा जाएंगे तो आपको वहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, आप किस में सेव करना चाहते हो ना, सो आप उस पर जाके अपने फोल्डर पे आप सेव कर सकते हो। Programming language built into user program such as Word and Excel are known as. जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है वो बिल्ड करता है यूज़र प्रोग्राम्स को, जैसे वर्ड हो गया, एक्सेल हो गया, उसको किस नाम से जाना जाता है, तो विजुअल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के नाम से जाना जाता है। Codes consisting of lines of varying width and length that are computer readable are known as a magnetic tape. Question number 58 is to reload a web page press the refresh button. आप किसी वेब पेज को जब आप रीलोड करना चाहते हो तो आप किसका यूज़ करते हो, रिफ्रेश बटन का यूज़ करते हो। You know personal computers can be connected together to form a personal computer connect कर सकते हैं टुगेदर किसके through, form of a network के through. Which of the following is true, क्या है, 8 digit binary number is called a byte. 8 digit जो बाइनरी नंबर उसको हम बाइट कहते हैं।
Question number 61 is which of the following can be used to select the entire document? किस चीज़ का यूज़ हम लोग एंटायर डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करने के लिए करते हैं? सेंट्रल प्लस ए का यूज़ करते हैं। A concentric circle on a disc is called track. जो कंसेंट्रिक सर्कल है डिस्क पर वो उसको हम क्या कहते हैं? ट्रैक कहते हैं। D S L is an example of an broadband. जो डी एस एल है वो किसका एग्जाम्पल है? ब्रॉडबैंड कनेक्शन का एग्जाम्पल है। And then instructions and data that are processed by the CPU are located in. जो इंस्ट्रक्शन है, डाटा है, प्रोसेस का सीपीयू के थ्रू जो प्रोसेस हुआ है वो कहाँ पे लोकेटेड होता है? वो रैम में लोकेटेड होता है, रैंडम एक्सेस मेमोरी में लोकेटेड है। All of the following are considered to be storage devices except. आपको ये बताना है कि इसमें जितने भी आपको किसमें स्टोरेज डिवाइस कौन सा नहीं है इसको छोड़ के। Floppy disk it is storage devices, CD, hard disk drive and जो सीपीयू है is not storage devices. And then बात करेंगे the commonly use Unix commands like data is cat etcetera are stored in. जो कॉमनली uh, यूज़ करते हैं हम यूनिक्स का कमांड्स का, उसको like data is cat etcetera store करने के लिए किसमें, बिन डायरेक्टरी में हम इसका यूज़ करते हैं। Question number 67 is a circuit with about 100 transistor fabricated on a single chip is called. जो सर्किट है 100 ट्रांजिस्टर का फैब्रिकेट है सिंगल, ठीक है, सिंगल चिप में, उसको क्या कहते हैं? एमएसआई कहते हैं। 1 megabyte is equal to approximately 1 million byte. एक मेगाबाइट जो है 1 MB is equal to 1 million bytes के इक्वल होती है। A computer checks the database of user names and password for a match before granting access. एक computer क्या करता है, ग्रांटिंग एक्सेस के पहले वो पासवर्ड और यूज़र नेम को चेक करता है डाटाबेस, ठीक है, database of your user name. Computers that are portable and convenient for users who travel are known as. So जो computer है that are portable है, कन्वीनियंट है यूज़र्स के लिए, जब वो ट्रेवल्स करते हैं उसको कौन सा computer यूज़ किया जाता है, पोर्टेबल है, लैपटॉप्स, ठीक है, लैपटॉप्स इसका यूज़ किया जाता है, बहुत ज़्यादा आजकल यूज़ हो रहा है। What is the term for unsolicited email, ठीक है, तो spam. जो fill in the blanks, operating system tells the computer how to use it components. जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो computer को बताता है कि आप इसको किस तरीके से computer के कंपोनेंट्स को यूज़ कर सकते हैं। And then question number 73 is when sending an email, जब हम ईमेल को सेंड करते हैं the subject line describe the content of the message. जो सब्जेक्ट लाइन होती है वो मैसेज के कंटेंट को डिस्क्राइब करती है, you know, ठीक है।
The window key will launch the start button. जो विंडो की है हम लॉन्च द स्टार्ट बटन से चलाते हैं, यूज़ करते हैं। What is the estimate, uh, purpose of defragmentation? जो पर्पस क्या है डिफ्रेगमेंटेशन का? क्रिएट मोर फ्री स्पेस। हमारा जो डिफ्रेगमेंटेशन का जो अल्टीमेट पर्पस है वो ये है कि हमें उसमें create more free space, space ज़्यादा से ज़्यादा बनाना। Question number 76 is which input device cannot be used to work in MS Office? किस इनपुट डिवाइस का यूज़ हम लोग एम एस ऑफिस में वर्क करने के लिए नहीं करते हैं? तो स्कैनर का करते हैं, माउस का करते हैं, कीबोर्ड का करते हैं, देन जॉयस्टिक का यूज़ हम नहीं करते हैं। Question number 77 is switching is the method of in which multiple communication which devices are connected to one another efficiently. Switching एक प्रकार की मेथड है कि आप मल्टीपल कम्युनिकेशन डिवाइसेस को कनेक्ट हैं जो कि उनको एफिशिएंटली क्या कर सकते हो, अनदर एफिशिएंटली है, ठीक है। स्विचिंग इज अ मेथड है। And then 78 is question is, uh, website is a collection of web pages and home page is a very first page uh, the, that we soon on opening of a first website. तो आप जानते हो कि जो वेबसाइट है वो बहुत सारे वेब पेजेस का कलेक्शन होती है, लेकिन जब आप वेबसाइट को ओपन करते हो जो फ्रंट पेज होता है, जो फर्स्ट पेज होता है, उसको आप हम होम पेज बोलते हैं। Question number 79 is what's considered the backbone of the world wide web? W W W का बैकबोन किसको कंसीडर किया गया है? दैट मीन्स एच टी टी पी को कंसीडर किया गया है। SMTP stands for SMTP Simple Mail Transfer Protocol. That means you can transfer mail, ठीक है, from one computer to another computer. Simple Mail Transfer Protocol stands for SMTP. A small application program that run on a web page and provide animation in are known as. जो small application program है जो कि web page में रन किया जाता है और प्रोवाइड करता है एनिमेशंस को, उसको कहते हैं हम लोग फ्लैश बोला जाता है। Question number 82 is the errors that can be pointed out by the compiler known as, ठीक है, सिंटैक्स एरर्स। जो एरर, ये सिंटैक्स एरर एक प्रकार के ऐसे एरर्स होते हैं जिनको हम पॉइंट करते हैं कंपाइलर के लिए, कंपाइलर के through. Uh, a syntax contains specific rules and words that express a logical step, uh, of an algorithm. A proxy server is used for which of the following? Proxy servers का use to process client requests for web pages. And question number 85 is storage that retains, uh, its data after the power is, uh, Turned off is referred to as. तो स्टोरेज that retain जो डाटा है उसको स्टोरेज करना after the power is turn off is referred to as non volatile storage. And then question number 2086 is which term identifies main page of the entire site? Main page का entire site में जो page है उसको identifies करता है वो क्या है? URL. A hard copy of a document is printed on the printer. Then a hard copy क्या होती है? जब डॉक्यूमेंट को हम लोग प्रिंटर से प्रिंट करते हैं, printed on the printer. Question number 88 is which is the part of a computer that one can touch and feel? कौन सा पार्ट computer का है जिसको हम टच कर सकते हो, फील कर सकते हैं? That means hardware. CPU stands for central processing unit. जो सीपीयू है वो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट है। दैट मीन्स यहाँ पे सारी आ, क्या होता है आपको create program users. Question number 91 is that is this is not a function category in Excel. इसमें से कौन सी फंक्शन कैटेगरी एक्सेल में नहीं है? It is known as logical. The operating system that is self-contained on a device and resident in the ROM is embedded operating system. Operating system जो कि सेल्फ कंटेन्ड है, डिवाइस में है ना, रेजिडेंट है, रोम में, उसको हम कह सकते हैं embedded operating system. Then to be able to be able to boot the computer must have an, computer के पास बूट करने के लिए क्या होना चाहिए? Operating system. Question number thirty, uh, sorry, nine, for 94 is online real time system become popular in generation third generation. जो ऑनलाइन रियल टाइम सिस्टम है वो ज़्यादा पॉपुलर शुरू हुआ थर्ड जनरेशन में। And then question number 95 is random access is the ability of a device to jump directly to the requested data. जो रैंडम एक्सेस है वो उसकी एबिलिटी है कि हम डायरेक्टली जंप कर सकते हैं दूसरे रिक्वेस्टेड डाटा में। Alt plus C central plus Z is the combination of keys to switch between the last four places that you have edited. So आपको ये बता रहा है कि L T plus central plus Z एक कॉम्बिनेशन है की का जिसको आप कर सकते हो, स्विच कर सकते हो जो लास्ट फोर प्लेसेस जहाँ पे आपने एडिटिंग की है। Question number 97 is F twelve is the functional key to display save as box. So F twelve है एक फंक्शनल की है जिसको हम लोग डिस्प्ले कर सकते हैं सेव एज बॉक्स में। Question number 98 is accessing data on tapes is much slower than the accessing data on disk. जो एक्सेसिंग डाटा है टेप्स में उसको बहुत स्लो होता है compare to accessing data on disk. Who amongst the following is called the father of modern computing? Modern computing के फादर किसको बोला जाता है? देन चार्ल्स बेबेज को। If you begin typing an entry into a cell and then realize that you don't want your entry placed into a cell, you press escape. ठीक है।
यदि आप टाइपिंग स्टार्ट कर रहे हो और आप एंट्री कर रहे हो किसी सेल में and then you realise that you don't want your entry place into a cell, you press escape. Then हमारे यहाँ पे आज हंड्रेड क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। सो आई होप सो आपको यहाँ तक कोई डाउट नहीं होगा। इसके अलावा आपको ये क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट भी हैं आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आप उनको अच्छे से पढ़िएगा और कुछ कुछ चीज़ें जो मैंने बीच में बताई हैं उनको नोट भी कर लीजिएगा जो आपके लिए हेल्पफुल होंगी। सो, इसके अलावा आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और कमेंट करके बताएं एंड थैंक यू। और आप हमारे एप्लीकेशन को ज़रूर ज़रूर इंस्टॉल करें क्योंकि ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा। So thank you.